So hello everyone, MP MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि Madhya Pradesh BS nursing entrance exam में सिलेक्शन के लिए आपको कितने नंबर लाने होंगे। जी हाँ बिल्कुल, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे विद्यार्थियों के, सर हम जो पी एन एस टी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, हम जो मध्य प्रदेश में बी एस नर्सिंग का एंट्रेंस एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो हमको सिलेक्शन के लिए कम से कम कितने नंबर लाना होगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ऑल कैटेगरी वाइज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि जनरल वालों को कुछ अलग नंबर लाने होते हैं, ओबीसी वालों का सिलेक्शन कुछ अलग नंबरों पे होता है, एससी वालों का अलग कट ऑफ जाता है, ठीक है, एसटी वालों का अलग कट ऑफ जाता है और ई डब्ल्यू एस वालों का अलग कट ऑफ जाता है। तो यहाँ पर हम ऑल कैटेगरी की बात करने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल, सभी कैटेगरी की बात हम यहाँ पर करने वाले हैं कि जनरल वालों को कितना नंबर लाना होगा, ओबीसी वालों को कितना, एससी वालों को कितना और एसटी वालों को कितना। तो चलिए पीडीएफ को ओपन करके समझ लेते हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि प्रतिवर्ष आपका कट ऑफ ऊपर नीचे होता रहता है। अगर आपका पेपर थोड़ा हार्ड यानी कि टफ आ गया तो कट ऑफ नीचे चला जाता है, अगर पेपर थोड़ा ईजी आ गया तो ऊपर चला जाता है, ठीक है। बट आपको पता होगा कि ऑन एन एवरेज लगभग ही रहता है। तो चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं, जैसा कि ये लिस्ट आप देख पा रहे होंगे, ये लिस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आपका यहाँ पर डिसाइड करती है कि कितने नंबर आपको लाने होते और आपको उसी के अनुसार तैयारी करनी चाहिए। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये गवर्नमेंट जो कॉलेज है जबलपुर वाला कितने नंबरों पे मिलता है, इंदौर वाला कितने नंबरों पे मिलता है, सागर का कितने नंबरों पे मिलता है, भोपाल का कितने नंबरों पे आपको मिलता है। और यहाँ पर कैटेगरी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। जैसे कि आपको पता होगा कि जो एस सी और एस टी में आते हैं उनको कम नंबरों पे भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है और वो गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज को पा लेते हैं। तो ये लिस्ट में आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ओबीसी आप देख पा रहे होंगे, यानी कि ओबीसी वालों को यहाँ पर कॉलेज तुरंत मिल जाता है। ये देखिए ओबीसी वाला को यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर इनको नंबर लाने होते, ये इधर आप देख पा रहे होंगे नंबरिंग का चल रहा है। और सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपको पता होना चाहिए कि आपका जो पेपर है ना वो कितने नंबरों का होता है, तो ये जानना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और कितने में से आपको कितने नंबर लाने होते हैं। तो सबसे पहले तो आपका एग्जाम का पैटर्न मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि ओबीसी वालों को कितना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे ये नंबर तो इधर देख लोगे कि 78 दिखा रखा है, किसी में यहाँ पर 70 दिखा रखा है, बट उससे पहले अधिकतम नंबर आप देख लो।
जैसा कि आपको पता होगा कि आपका जो टोटल नंबर होता है पेपर का वो 150 नंबरों का पेपर होता है, बट आपको 150 में से कितने कम से कम नंबर लाने होंगे, तो यहाँ पर ऑल कैटेगरी का मैं आपको बताने वाला हूँ। सो यहाँ पर आपका जो बायोलॉजी में टोटल नंबर होता है वो 30 का, यानी कि आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जूलॉजी में भी 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और इंग्लिश भी आपसे पूछी जाती है, वो भी 30 नंबर की। फिजिक्स भी 30 का और केमिस्ट्री भी 30 का। कुल मिला के प्रत्येक सब्जेक्ट से 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहता है। तो ऐसा तो कोई भी विद्यार्थी नहीं है कि 150 में से 150 ले आए, बट आपको कम से कम अगर सिलेक्शन पाना है तो जनरल वालों का मैं आपको बता दूं, जनरल वालों को कम से कम 75 के करीब नंबर लाना होगा। 150 में से 75 तो आप ले आओगे, ला सकते हो आराम से। ओबीसी की बात करें तो इनको कम से कम 72 के लगभग लाने होते हैं और बहुत ही आसान है नंबर लाना। 150 में कम से कम अगर आप जो इसकी किताब है PNST वाली, अगर वो पढ़ लोगे ना तो 100 नंबर तो वैसे आ जाएंगे आपके और टॉप वाला कॉलेज आपको मिल जाएगा। बट यहाँ पर तैयारी अच्छी होनी चाहिए। तो तैयारी अच्छी कैसे होगी, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। बहुत सारे विद्यार्थी बोल रहे थे सर वो मध्य प्रदेश नर्सिंग वाली किताब हमको चाहिए, तो चलो बता देता हूँ उसका प्रोसेस कि कैसे आपको खरीदना है, कैसे आपको तैयारी करनी है, ताकि 150 में से आपके कम से कम 120 नंबर तो आ जाए, कम से कम 110 नंबर तो आ जाए, इसी में टॉप का कॉलेज आपको मिल जाएगा। क्योंकि कम से कम जो आपको पता है कि 75 तक मिल ही जाता है गवर्नमेंट कॉलेज। बट आपको ये नहीं सोचना कि हमको 75 ही नंबर लाने, आपको तो ये सोचना है कि हमको तो 150 में से 120 नंबर लाने हैं। और ये कैसे हो पाएगा, चलो मैं आपको बताता हूँ। सो, अगर आपको किताब ही खरीदनी है तो ये वाली किताब आपको खरीदना चाहिए, जिसमें लिखा हुआ है B S nursing G N M और Madhya Pradesh nursing J N T S T P N S T 2022 की नई किताब। और ये आपको ऐसी वैसी जगह पर नहीं मिलेगी। और हाँ, अगर आप हमारी कोचिंग सेंटर से तैयारी करना चाहते हो उसका भी बंदोबस्त हमने कर रखा है। अगर आप लाइव तैयारी करना चाहते हो लाइव वीडियो के माध्यम से, उसका भी बंदोबस्त हमने कर रखा है। हमारी जो कोचिंग है ऑनलाइन MKS academy, वहाँ से भी आप कर सकते हो। चलो इसका थोड़ा सा प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए करना क्या है। इसके लिए सबसे पहले आ जाना है आपको गूगल प्ले स्टोर पे, वहां पर सर्च करना है MKS academy. क्या सर्च करना है? MKS academy आपको सर्च करना होगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे MKS academy आपको सर्च करना है। तो MKS academy जैसे आप सर्च करोगे, और इसका लिंक मैंने नीचे भी दे रखा है इस ऐप का, तो इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके ओपन करने के बाद ये MKS academy इस प्रकार का ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको नीचे चले जाना है और नीचे आपको स्टोर का ऑप्शन दिख रहा होगा, ये रहा स्टोर, इस पर आपको क्लिक करना है।
इस स्टोर पे जैसे आप क्लिक करोगे तो ये सारी किताबें आपके सामने ओपन हो जाएगी और ये रही आपकी मध्य प्रदेश की किताब, PNST की किताब, मध्य प्रदेश बीएससी नर्सिंग की किताब। तो इस पर क्लिक करके आप खरीद सकते हो यहीं से ही। अगर आपको लाइव तैयारी करनी है, वीडियो के माध्यम से हमारी ऑनलाइन कोचिंग करनी है, तो उसके लिए कौन सा कोर्स आपको खरीदना होगा? उसके लिए आपको ये वाला कोर्स खरीदना होगा। अगर आप वीडियो के माध्यम से लाइव तैयारी करना चाहते हैं तो 649 वाला कोर्स आपको खरीदना होगा। अगर देखो कोई भी समस्या आती है आपको कोर्स खरीदने से रिलेटेड, किताब खरीदने से रिलेटेड, तो इसका जो हेल्पलाइन नंबर है मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, हमने आपके लिए ऑनलाइन कोचिंग उपलब्ध करवा रखी है, क्योंकि आपको पता है कि हमारे समाज में, हमारे परिवार में क्या होता है, लड़कियों को कोचिंग करने के लिए बाहर नहीं भेजते। तो हमने सोचा कि ऑनलाइन कोचिंग शुरू की जाए ताकि हमारी जो बहनें हैं, हमारे जो सिस्टर है, वो घर बैठे तैयारी कर सके। तो यहाँ पर MKS ACADEMY से घर बैठे भी तैयारी कर सकते हो। ये व्हाट्सअप नंबर है, अगर आप करना चाहते हो तो इन पर कांटेक्ट आप कर सकते हो, व्हाट्सअप आप कर सकते हो, हम आपकी हेल्प करेंगे। सो आपने देखा, इस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हो और गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज पा सकते हो। क्योंकि आप यहाँ पर आपको पता होगा कि ये जो कॉलेज आपको मिल रहे हैं, देखो ओबीसी वालों को तो कम से कम यहाँ पर नंबर लाना होगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि पिछले साल कितने नंबर लाने पड़े थे। और हाँ, जो एस सी एस टी वाले हैं, ठीक है, एस सी और एस टी वाले, उनका तो 60 पर भी हो जाता है। और यहाँ पर मैं आपको प्रूफ भी दिखा देता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए। जैसे कि ये प्रीवियस ईयर की लिस्ट है, तो इसमें आप देखो ओबीसी वालों को यहाँ पर 73 नंबर पे भी कॉलेज मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से मिल रहा है 73 पे। इधर चलो, इधर कम होते जा रहे नीचे, ठीक है, तो यहाँ पर भी 72 पे भी मिल रहा है, ठीक है। और नीचे चलते 71 पे भी मिल रहा है, इधर देखो आप 71 पे भी मिल रहा है, इधर देखो आप। तो 71 में अगर आप ओबीसी हो ना तो आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो कम से कम कहाँ तक मिल रहा है वो देख लेते हैं। ये ख़त्म है यहाँ पर, इसके बाद ओबीसी में कोई भी कॉलेज नहीं मिल रहा, तो कम से कम 71 नंबर, ये लास्ट है इधर, ये देखो, ये कम से कम 71 नंबर आपको लास्ट है, यानी कि ओबीसी वालों को 71 तक, इससे नीचे वालों को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर और देख लेते हैं एसटी का, तो एसटी वालों को तो मिल रहा है क्योंकि इनका आरक्षण मिल रहा हुआ है इनको, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे एस सी एस टी को मिल रहा है 68 पे भी मिल रहा है इनको, और यहाँ पर इनको 67 पे भी मिल रहा है एस टी वालों को। पूरा प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखो, ये जो कॉलेज मिल रहे हैं ना यहाँ पर, ये सब एस टी वालों को 66 पे भी मिल रहा है एस टी वालों को, देख लो आप, यानी कि जिनके 150 में से 66 नंबर है ना, उनको भी कॉलेज मिल जाता है।
तो यहाँ पर एस टी वालों को 65 पे भी मिल रहा है, वो बहुत अच्छी बात है। और 64 पे भी मिल रहा है एस टी एस सी वालों को। और नीचे चलते, और एस टी में 63 पे भी मिल रहा है, बहुत अच्छी बात। और यहाँ पर ये आ गया 62 पे भी मिल रहा है। आपको देखो ना इधर, इधर देखो आप, इधर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, इधर देखो आप, ये गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पर अलॉट हो गया और इनके नंबर है 62, तो मिल रहा है। अब नहीं मिल रहा, अब ख़त्म है। तो लास्ट 62 के समथिंग। तो हमारा क्लियर हो गया कि जनरल वालों को नंबर लाना होता है कम से कम 75, ओबीसी वालों को कम से कम नंबर लाना होता है 72, एससी वालों को कम से कम नंबर लाना होता है 64 और एसटी वालों को 62। इतना सा नंबर आपको लेकर आना होता है। बट मैं जनरल ओबीसी वालों से यही कहूँगा, कम से कम आप प्रयत्न करना, कम से कम 80 नंबर लाने की कोशिश तो करना ही आप, ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सके। और अधिकतम कोशिश यही रखना कि 120 तक अगर आ जाए तो बेस्ट है, क्योंकि इसमें जो आप चाहोगे वो कॉलेज आपको मिल जाएगा। और आप ऑनलाइन तैयारी के माध्यम से भी कर सकते हुए काम। आई होप आपको समझ में आया होगा कि कम से कम कितना अंक हमको लाना होता है तब जाके कॉलेज यहाँ पर मिलता है। तो जो मैंने बताया प्रोसेस MKS ACADEMY से तैयारी कर सकते हो, हम वहाँ पर तैयारी करवाएंगे लाइव। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, MKS ACADEMY APP को डाउनलोड कर लेना।